और बड़ी खबर से करते हैं शुरुआत बिजनौर से बड़ी खबर है नाई अधिकारी तंजील अहमद मुर्डर केस में पुलिस ने बिजनौर के सहस्पुर में संदिधों के घरों पर दविश दी और कई लड़कों को पूछ ताच के लिए हिरासत में लिया है फुलिस ने तंजील अहमद, विजवान, रियान, जेनी, इनाम को हिरासत में लिया है तंजील अहमद की बदमाशों ने गुलियों से भून कर अध्या कर दी लिया वसीम अक्तर हमारे समधाता हमारे साथ है वसीम क्या जानकारी मिल लिया है जनें पूछ टाच के लिए हिरासत में लिया गया है किस आधार पर किस बिना पर उन्हें हिरासत में लिया गया है सब्सक्राइब के लोग बताया जाते हैं और उन्हीं संदिक्तों के आदार पर ही जाती है इन लड़कों को गिरफ़तार के आरेश्टे इस पूस्तार की जारे है और यह मालूं के जा रहा है कि उनका इस हथ्याकार में कितना हाथ है अब पुलिस ने और टीमे बनाई कुई हैं बरी लही है एक लाब अलेकर गड़ गयो हुए है हापूर में बी टीम के हुए है अभी पुलिस ने उस तमाव में एक जारे के आर फार एदर बिस पी सांसद नरेंद्र कश्यप और उनकी पतनी को सीने में दर्द की शीकायत के बाद अस्पताल में भर्ती करवाया गया है वहीं म्रतक हिमानी के पड़िजनों ने नरेंद्र कंश्यप पर हम्लकिया उनकी गाड़ी में तूरपुल की कोशिश भी के तो हिमानी की संद्ध धिमाथ के बाद ये हंगामा बीएस पी सांसग नरेंदर कश्यप और उनकी पत्वी को सीने में दर्थ की शिकायत के बाद अस्पताल में भंती करवाए गया है जबकि मृतक हिमानी के परिजनों नरेंदर कश्यप पर हमला किया उनकी गाड़ी में तोड़ पोड़ की कोशिश की तो नरेंदर कश्यप और उनकी गाड़ी पर हमला बुला हमानी के परिजनों ने तो तस्वीरा आप देख रहे हैं और अधर नरेंदर कश्यप और उनकी पत्णी को सीने में दर्थ की शिकायत के बाद अस्पताल में भंती करवाए गया यादराम हमारे समधाता हमारे साथ हैं यादराम जिस तरीके से हमानी के पिता ने उनके परिजनों ने सीधे सीधे आरोप लगा हैं नरेंदर कश्यप और उनके परिवार पर क्या इसके बाद किसी तरह की करवाई में कमी है जिस वज़े से यहां हमला किया गया नरेंदर कश्यप पर अभी क्या इस्थिती है अब देखें जीत जिस तरह में यहां तर इन्हों ने रंदाना शुरू कर लिया ताथ सबसे बड़ी बात ने कि रूम है ताफ तौर पर यारो लगाया प्तांसथ के परिवार पर कि उन्होंने बहेज के लिए अस्या की गई है और इसमें काफी दमने से फॉर्चुनर्ग की बीई है इसमें की कहा गया है कि जो सांसथ परिवार है लगातार गाड़ी के लिए हिमानी को परिशान कर लागा है जिसकी होजे सही अन्हों गठना हो जए जे शुक्रिया आपका जानकारी देने के लिए बियस्पी सरकार में मंतरी रह चुके हीरालाल कशप की बेटी थी हीरालाल कशप ने अपनी बेटी की हत्या का आरोप लगाया है हीरालाल कशप ने आरोपियों की गिरफतारी ना किया जाने पर आतमदा की धंकी दिये उदर अपने परिवार पर लगे आरोपों पर सफाई देते हुए बीसपी सांसत नरंदर कशप ने कहा कि सभी आरोप गलत हैं और हमने बिना दहेज के अपने बेटे की शादे की थी नरंदर कशप ने ये भी कहा कि हीरालाल को शक है तो मैं खुद मामले की सी बी आई से जाच कराने को तयार हूँ और हमने की मौत के बाद उनके पिता ने जहां सबसराल पक्ष पर दहेज हत्या का आरोप लगाया तो ससुर नरंदर कशप ने सभी आरोपों को खारीच करते हुए कहा कि वो मामले की सी बी आई जाच के लिए भी तयार है अगर हमने कभी कोई दहेज की बात की होती दहेज की मांग की होती तो हमारे खिलाप या परिवार के खिलाप कभी कोई कप्लेंड हुई होती करीब साड़े ग्यारे पोने बारे बजे मैं मेरा परिवान नीचे हम लोग बैठे थे बोता जिस लड़की का गच्चा वो भी नीचे था बीच में उस बच्चा रो रहा था मेरी मिसीज ने कहा कि बच्चा रोरा हिमासी को बलाओ दूद पिला देगी उपर बच्चा भेजा देखने के लिए तो गेट लगा हुआ तक खुल नहीं रहा था उन्होंने बताया कि उपर गेट लगा हुआ है जल्दी उपर आओ हम उपर गए तो गेट तोड़ा देखा तो अंदर वो पड़ी हुई थी खुन निकला हुआ था सिर से और पिर देखा तो उसके पास रिवालवर पड़ा हुआ था बिलकुल दुरभाग पुन है ये बात सही है कि हिरालाल करशप बहुत नेक और शरीफ आदमी है उसका परिवार शरीफ रहा उसकी बेटी बहुत शरीफ लायक वर मैं भी उसके लिए हमेशा इस तरह से बिहेव करता था जैसे मेरा बच्चा हो तो दुनों पक्षों की बाते हैं अपने सुने फिर हुआ क्या ये गंभीर सवाल है अब इस पर विवेचना जारी है जांच कर रही है पुलिस वराल इधर सियासत के अगर बात करें उत्राखन के सियासी संकट पर आज नैनी ताल हाई कोट में कोई फैसला नहीं हो सका मामले की सुनवाई कल भी जारी रहेगी ऐसे पहले आज हाई कोट ने मामले की सुनवाई दो दिन के लिए टालने की केंदर की अपील को खारिज कर दिया था आज कोट में कॉंग्रेस की तरफ से अविशेक मनु सिंग्वी ने राष्टपती शासन लगाने के केंदर सरकार के फैसले के खिलाफ जोरदाज दली लें थी सिंग्वी ने केंदर की मनुशा पर सवाल उठाते हुए कहा कि राष्टपती शासन का प्रयोग या दुरूपयोग दो चीजों को हटाने के लिए किया गया पहला 28 तारीक को राजपाल के आदेश को लागू होने से रोकने के लिए और दूसरा स्पीकर के फैसले को प्रभावित करने के लिए अविशेक्ष मनुशिग्वी ने विन्योग बिल पर ये कहा कि बिल के पास होने और नहीं होने को लेकर जो बात कही गई है वो महज बहाना है वो कानून के तहर बिलकul भी प्रासंगित नहीं है अब शेक मनु सिंग्वी ने एसर बुमई और रामेशोर पसाद केस का हवाला दिया मामले की सुनवाई कल भी जारे रहेगे कल केंदर सरकार के वकील हाई कोड के सामने अपना पक्ष रखेंगे राश्पती साशन का प्रयोग या दुरुपियोग किया गया दो चीजों को हटाने के लिए स्पीकर के निर्णे को फ्लोर टेस्ट बारा 28 तारीक को निर्मित कारियान्मित होने के लिए और स्पीकर नी गवरनर के आदेश को 28 तारीक को कारियान्मित होने के लिए और स्पीकर के निर्णे को दूसरी दलील ये थी हमारी कि ये जो अप्रोप्रियेशन बिल पास होने न होने की बात की गई है वो बहाना है वो कानून के अंतरगत बिलकुल रेलेवन्ट चीज नहीं है जो कोई संबन्द रखे राजपती साशन के आदेश से और आगे बताते हैं आपको एकसाइस ड्यूटी बढ़ाय जाने के खलाब देश भर में आज सर्राफा कारोबारियों ने प्रदर्शन किया दिली के जंतर मंतर पर सर्राफा कारोबारियों ने एक बड़ी रेली कायोजन किया इस रेली में लाखों कारोबारियों के अलावा पाधक्ष राहूल गांधी भी शामिल हुए। दरसल इस बार के बजट में वितमंत्री अरुन जेटली ने गोल जुलरी पर एक फीजदी एकसाइस ड्यूटी लगाने का एलान किया था, जिसका सर्राफा कारोबारी लगातार विरूत कर रहे हैं। इससे पहले रेवार को भी दिल्ली में सर्राफा कारोबारियों ने प्रदर्शन किया था। अब ही साथ मिला। जंतर मंतर पर ज्वेलिस के प्रदर्शन में कॉंग्रेस उपध्य हक्ष राहूल गांधी शामिल हुए। राहूल गांधी ने आरोप लगाया कि मोदी सरकार छोटे व्यपारियों का दमन कर रही है। देशबर के ज्वेलर्स बजट में गोल्ड ज्वेलरी पर एक फीसदी एकसाइस टैक्स लगाने की विरोध में दो मार्च से हर्ताल पर चले गए। ज्वेलर्स दोलाक रुपे से जादा के लेन देन पर पैन कार्ट जरूरी बनाये जाने का भी विरोध कर रहे हैं। उनिस मार्च को वित्तमंत्री अरुन जेटली के साथ बैठक के बाद ज्वेलर्स ने हर्ताल खत्म करने का एलान किया था लेकिन आंदोलन नहीं रुका। मांगो पर विचार के लिए सरकार ने एक कमेटी के गठन का एलान किया जो साथ दिन में रिपोर्ट सौंपेगी। ज्वेलर्स की लंबी हर्ताल और विरोध प्रदर्शन की बावजूद मोधी सरकार गोल्ड ज्वेलरी पर एक साइस ड्यूटी वापस लेने से इंकार कर चुकी है। सरकार का तर्क है कि नए नियुमों से सोनी की तसकरी और ब्लैक मनी पर रोक लगेगी। हाला कि यहां पर अब बड़ा सवाल ये है कि कॉंग्रिस के ज्वेलर्स के साथ खड़ा होने से सरकार के रुक में कुछ बदलाब आता है या नहीं। शिर्वा बुंडीर के साथ ब्यूर रिपोर्ट इंडिया 24-7। पार्टी के 36-वे स्थापना दिवस के मौके पर दिली में बीजेपी मुख्याले भगवा रंग में रंगा हुआ था। पदन पर कमल के फूल के छाप के साथ कारेकरता समारों की शोभा बड़ा रहे थे। स्थापना दिवस पर पीम नरेंद्र मोधी और पार्टी अध्यक्ष अमिच्छाह ने कारेकरताओं को बधाई दी। पार्टी मुख्याले में आयूजित समारों में अमिच्छाह ने बीजेपी को इस मुकाम तक पहुचाने वाले नेताओं और कारेकरताओं को याद किया। अमिच्छाह ने कहा कि हमारे हर अंदोलन का कारण राष्ट्रवाद रहा है। इसी वज़े से पार्टी की पहचान राष्ट्रवादी पार्टी की बनी है। लहाजा कारेकरता इस पहचान को आच ना आने दे। साथ में अगले 25 सालों में पंचाइट से लेकर पार्लिमेंट तक पार्टी के राज का लक्ष रखा। कुसा बहु ठाकरे, नाना जी देश्मू, गुराज मता सिंध्या, भाई महवीरति आगी कितने नाम विन्या है। और अचल विहारी वाजपई पहले अध्यक्ष बने थे। अब तक 10 नेता बीजेपी के अध्यक्ष बन चुके हैं। गितिका वर्मा, दिली, इंडिया 24-7 और इधर बीजेपी के वरिष्ट नेता लाल करशन आडवानी की पतनी का निधन हो गया। कमला आडवानी का दिल का दोरा परने से निधन हुआ। दिली केम्स में कमला आडवानी ने आखरी सांस लिए। 25 फरवरी को ही लाल करशन आडवानी ने अपनी शादे की पचासमी सालगिरा मनाई थी। कमला आडवानी के निधन पर शोक जता है। बीजे पीनेता आरती मेरा ने कमला अड़वानी के निधन पर शोक जता है शक्ती सुरूपा अड़वानी जी के पीजे हमेशा खड़ी रही और पूरे कारेकरताओं को मां के नाते जिस तरह से उन्होंने प्यार दिया आज वो हमारे बीच में नहीं है यह हमारे लिए बहुत ही दुक्ती घड़ी है कैबनेट ने आज उन इलाकों के लिए स्पेक्टरम शेरिंग की मनजूरी दे दी है जहां स्पेक्टरम के लिए मारकेट रेट मौजूद नहीं है इससे कमपनिया बिना आउक्शन में हिस्सा लिए स्पेक्टरम हासिल कर पाएंगी साथी कैबनेट ने चार सरकल में 800 मेगा हर्ज स्पेक्टरम की ट्रेडिंग को मनजूरी दे दी कैबनेट ने वियोम में एटी सी की 51% हिस्सा खरीद को भी मनजूरी दे दी है यह इसा 5856 करोड रुपे में खरीदा जाएगा कैबनेट ने नई कुरूड इंपोर्ट पॉलिसी को भी मनजूरी दी है इस नई पॉलिसी के लागू होने से ओयल मार्केटिंग कमपनियों को स्पार्ट मार्केट से कुरूड खरीदने में आसानी होगी मजूदा नीती से ओयल मार्केटिंग कमपनियों को इंपोर्ट में वक्त लगता है इससे इंडियन ओयल, BPCL और HPCL को फादा होता है The meaning of this cabinet decision is that wherever an administratively allocated spectrum is available whose liberalization is sought and whose market determined price is not available then in that case, the trize recommendations for auction for the price shall be taken as a provisional standard and after actual auction, the balance will be taken किंदर सरकार के एक नए प्रस्ताओं के मताबिक अगर किसी कर्मचारी ने एक साथ दो शादियां की हुई है तो उसे इसकी जानकारी अपने service book में देनी है कार्मिक प्रसेक्शन विभाग ने कर्मचारीयों के service book का नया format जारी कर दिया है इस नया service book में कर्मचारीयों को अपने दो विभाग के बारे में बताना होगा यानि एक साथ दो पत्नी या दो पती होने की जानकारी देनी होगी मौजूदा नियमों के मताबिक केंदर सरकार का कोई भी कर्मचारी सरकार की इजासत के बिना एक साथ दो शागियां नहीं कर सकता मिशन 2017 व्लेकर समाजवादी पार्टी अमेरिकी विश्यश शग्यों से अब सहयत आलेई समाजवादी पार्टी ने अमेरिका में हिलरी क्लिنटन का चुना पर्चार संभालने डिमोक्रेटिक पार्टी के सलाकार गिराड आस्रें से सहायत अलेने का बनाया है इसके लावा समाजवादी पाटी ने अपने युवा निताओं के एक पैनल को अगस्त में अमेरिका भिजने करने रिने लिया है जो अमेरिका में तीन माह तक युवेस चुनाव की बारीकियों को जानने की कोशिश करेगा अगले साल होने वाले यूपी विधान सभा के चुनाव काफी हाइटेक होंगे जहां कॉंग्रिस ने प्रशांत किशोर की सेवाएं लेने का फैसला किया है तो वहीं एसपी ने भी इंटरनाशनल तौर तरीकों से चुनाव लड़ने का फैसला किया है पार्टी नेता और सरकार में मंत्री अभिशेक मिश्र ने ट्वीट के जरीए इसका जिक्र किया था वैसे पार्टी नेता ये जरूर मानते हैं कि रणनीती के लिए पार्टी कई सतरों पर काम कर रही है पर उसका चेहरा अखिलेश यादव और चवी उनकी सरकार की उपलब्धिया होंगी समझवादी पार्टी में 2017 में चेहरा कौन होगा मानी मखुनती जी होंगे ये तेह है जहां तक चुनावी रणनीत का सवाल है ये सच है कि चुनावी रणनीत बनती है अलग अलग बनती है अभी हम लोगों की सैकिर रेलीत हैं हुई है वह चुनावी रणनीत का हिस्सा है इस्टीकर और सॉंग जिस तरीके से भी हम अपनी विजारधारा को हम पब्लीक के भीच पहुचा सकते हैं वो सारे तरीके हम लोग अपनाएंगे पाटी के युवा नेताओं के अमेरिकी दौरे को CM अखिलेश यादफ की मन्जूरी मिल चुकी है इस दौरान समाजवादी पाटी के युवा नेता अलग अलग जगहों पर चुनाव प्रक्रिया को देखेंगे समाजवादी पाटी ने अमेरिका दौरे के लिए 11 युवा नेताओं को चुना है समाजवादी पार्टी के युबानेता राश्रुपती पत के उमीदवारों की क्यामपेन स्टाफ के साथ भी रुकेंगे समाजवादी पार्टी ने पिशले साल ही 2017 के विधानसबा चुनाव के लिए अमेरिकी डेमोक्रेटिक पार्टी के सलहकार गिराल्ड जे आस्टिन की सेवाइन लेने का फैसला कर लिया था गिराल्ड आस्टिन वही है जिन्होंने अमेरिका में जिमी काटर, बिल क्लिंटन और बराक उबामा के लिए चुनाव प्रचार अभियान में एहम भूमिका निभाई थी गिराल्ड आस्टिन पिछले चार दशकों से अमेरिकी चुनाव में अपनी पार्टी के लिए रन्नीती बना रहे हैं गिराल्ड आस्टिन ने पिछले साल नुमंबर माह में लकनव में अखिलेश यादव से मुलकात की थी अब कंप्यूटर से लेस ये पियार कंपनियों के लोग कुछ सर्वे करेंगे और एक खास तरह का निशकर्श निकालेंगे और जिसके आधार पर वो राजनीतिक दलों के रन्नीतिया ते करेंगे यह इस देश में पिछले डेढ़ दसकों में ये दिखाई पड़ा है जो राजनीतिक संस्कृत के लिए बहुती दुर भागे पूण है हालकी विपक्ष को ये रास नहीं आ रहा है बेजेपी का कहना है कि एसपी पहले अपना एजेंडा रखें समाजवादी पार्टी के रणितकार फ्रंट पे लड़ रहे हैं बाहर से ला रहे हैं पर चाहे कुछ भी कर लें कॉंग्रेस पहले समाजवादी पार्टी के पिछलगू होने से तो हटे बड़ा सवाल ये उठता है कि जब सियासी दल पियार कंपनियों का सहारा लेंगे तो पार्टी कारिकरताओं का क्या होगा एक तरफ युवासीम अखिलेस और उनकी समाजवादी सरकार की छवी तो दूसी तरफ एक अमेर की पियार कंपनी तो समाले की उतर प्रदेश में समाजवादी पार्टी का चुनावी अभियान बिहार, गुजलात और देश के लोकसवाद चुनाओं में चुनाओी सफलता का जंडा गारने के बाद पियार कंपनीों के असली अगनी परिक्षा उत्तर प्रदेश के चुनावी अखाडे होंगे कैमरा मुमिशाक सतवनी फिद्याती लकनो इंडिया 24-7 और दिली में 15 अपरैल से लागो हो रहे है और इवन फर्मूले के तहत महिला कारचालकों को मिलने वाली छूट जारी रहेगी दिली सरकार और इवन स्कीम में स्कूल यूनिफॉर में बच्चों को गाड़ी से स्कूल छोडने और स्कूल से लाने जारे है पेरेंट्स को भी और इवन स्कीम में छूट मिल सकती है और इवन फार्मूले से जुड़ा फाइनल नोटिफिकेशन अगले दो दिनों में जारी किया जाएगा इस बीच नेशनल ग्रीन टिबुनल ने दिली सरकार और दूसरी आथरिटीज से सवारी गाड़ियों के धुएं और पूड़े से जलने से होने वाले प्रदूशन से लोगों को जागरू करने को का है जिटी ने काया कि जिस तरह से दिली सरकार और इवन स्कीम का प्रचार कर रही है जागरुकता को लेकर वैसा ही प्रचार क्यों नहीं किया जा रहा है एक जमसन देने पर विशार किया जाएगा और चल दी दिली में बिना डाइवर की मेट्रो चलने वाली है ये मेट्रो पूरी तरह से वाइफाई और लिड टाइप स्क्रीन से लेटी टाइप स्क्रीन से लैस होगी जबकि इसकी स्पीड भी मौजूदा ट्रेन से ज़्यादा होगी इसमें यात्रियों के उक्षमता भी ज़्यादा होगी इस मेट्रो ट्रेन में डिजाइन के स्थर पर कई बदलाव किये गए हैं ये देखने में अंदर से काफी रंगों वाली भी होगी ड्रावरलेस मेट्रो तीसरे फेज की मेट्रो लाइन पर चलेगी ट्रेन 58 किलोमीटर लंबे मजलिस पार्क से लेकर शिव विहार और 38 किलोमीटर से ज़्यादा लंबे जनाकूरी पश्रिम और बोटेनिकल गार्डन रूट पर चलेगी इस मेट्रो में ऐसी सिगनल प्रणाली का इस्तेमाल किया जा रहा है जो केवल विश्व के चुनिंदा शेहरों में है दिली मेट्रो ने दक्षन कूरिया से 20 ड्रावरलेस मेट्रो ट्रेने मंग आई है अगर आप देखें सारे रेल्वे सिस्टम्स में जैसे जैसे आप सेफ्टी इंप्रूब करना चाहते है या एफिसेंस इंप्रूब करना चाहते है तो हुमन इंटर्वेंशन कम करना पड़ना है तो ये उसी में जो फाइनल स्टेप है कि जो ट्रेन चलती है उसमें कोई हुमन इंटर्वेंशन नहीं है सारा का सारा चीज टेकनलोजी के उपर